आप सब लोग अमीद है सब ठाफ होंगे आज हम यह जो लेडीज शूस बना रहे थे इसका दूसरा पर पनाने वाले हैं यहां से हमने स्कुएंड किया था यहां से ही आगे बनाएंगे इसमें जाए रहा हैं यहां पर दो चेंज बनाई थी यहां पर चार और यहां पर छे अ अब हम आठ चेंज बनाएं ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ और यहां ठीक है आठ चेंज बनाने के बाद हमें सिंगल क्रोशिय करना है यह देखें यह मैं फॉस्ट स्टिच छोड़के यह सेकेंड वड़े में सिंगल क्रोशिय करना हूँ यह दो हो गया है यह तीन हो गया है ठीक है अब हमारे पास पांच बची है और यह सिक्स वाला जो है वह हम इदर से भी एक छोड़ेंगे वह नहीं बनाएंगे अब फिर आज दो तीन चार पांच छे साथ और आज यहां पर अब स्लिप स्टिच बना दो ठीक अब फिर जेन थ्री और यह हमारे जो पच्छीस डबल क्रोशिय हैं इनके उपर हर स्टिच के उपर हम डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे यह हम कंप्लीट करके तो वापिस आते हैं यहां तक तो आप भी बना कर दो यहां देखिए मैंने यहां तक कंप्लीट कर लिया अब हमने दस चेंज बनानी एक दो तीन चार पांच छे साथ आथ नो दस ठीक है यह पहले दो बनाई फिर चार छे आठ और अब दस और हमारे पास इदर पांच स्टिचीस बचे हैं एक इदर से हमने फिर छोड़ा और यह अगले वाले में मैंने सिंगल क्रोशिया बनाया ह है और इस से अगले वाले में सिंगर और इस तफ़ा हमारे पास तीन बचेंगे पांच थे एक मैंने उस साट से छोड़ दिया और इस साट अब मैंने एक दो इन चार पांच चेस साथ, आठ, नव और दस, यह बनाने के पाद मैंने लिप स्टिच बनाया और चेन थ्री, वान, तो, थ्री और यह अब मैं डबल क्रोशी के उपर जो डबल क्रोशी बाकी हैं, इनको कुपलेट करें, ठीक है, यह देखें, अब हमारे पास यहां पर तीन स्टिचीज बचे हैं, हमें एक यह जो इदर यह जाली सी बनी हुई है, यह एक हमें और बनानी है, लेकिन वो हमें सबसे हमने एंडवे बनानी है, ठीक है, अब हमें इसके यह बैक बले साइट पर काम करना है, यह मैं पूरे डबल क्रोशी बना के यहां पर आती हूं, जो 25 डबल क्रोशी हैं, यह आप पूरे बनाएं यहां तक, यह मैं भी यहां तक बना के आती हूं, 25 डबल क्रोशी हैं, क्रोशी है, पुर्पे लान पर क्रोशी हैं, जो पर आती है जो राती हैं, कि अग्टिस डबल क्रोशे बनाने के बाद 25 डबल क्रोशे बनाने के बाद हमने टर्न ले लेंना है इदर से और जो एक लास्ट हमारी जाली रहती है जाली वले जो हमारा डिजाइन आगे रहता है वो हम एंड पे बनाेंगे ये देखे हमारा कमप्लीट हो गया लबल कुरूशिया अब हम ये बैक वारी साइडनेессरा यहां पहर यह हम एंड तू चेंज लेनी है थ्री नहीं लेनी क्योंकि अब हमें स्लिप स्टिच नहीं बना देना और हमने डबल क्रोशिया एक सेम इसी स्पेस में बना देना यहां से हमारा एक, यह डबल क्रोश्या घो है वो बढ़ गया है हमने increase किया है यहां पे एक डबल क्रोश्या, बिलकुल start यह इसके शुरूर में किती है और बाकी जो पूरी रो है, जो मैं पूरी लाइन जो मेरी है वो मैं बिलकुल ऐसे ही बना लूँगी यहां तक और एक में एंड पे यहां पर आप बढ़ा हूँ चीजिए यहां पandır तो आप यह पूरी कंप्लीट पर करें और मैं भी कंपलीट करते हूं यह देखें मैं एंड पर आगई हूँ रोव के यह मेरा आखरी स्थीच है तो ये दिफें यहां पर बनाया और फिर इसके अंदर ही मैंने इसी स्टिच के अंदर सेम सपेस में एक और डबल क्रोशिया बना दिया यहां से एक मेरा बढ़ गया है और एक मेरा शुरू से बढ़ गया है अब मैं दो चेंज लेकर यू टर्न लोगी और नेक्स स्टिच में डबल क्रोशिया बनाऊंगी इस लाइन में मुझे कोई बढ़ाना नहीं कोई इंक्रीज नहीं करना इस वली रो में यह मैं बिल्कुल इसी त्रीके से अपनी कंप्लीट कर लूँगी यहां तक यह देखे मैंने यह जो रो है यह मेरी यह वली लाइन है यह कंप्लीट कर लिया है यहां पर मैंने कोई इस रो में मैंने कुछ नहीं बढ़ाया कोई भी मैंने स्टिच नहीं बढ़ाया अब मैंने चेंज टू लेन है ठीक है अब इसमें मैं इसी first stitch में ही मैं एक और increase करत होगी यह यहाँ पर मैंने अब बढ़ा रहे ठीक है अब बाकी पूरी row जो है मेरी पूरी line जो मेरी है उसको मैं इसी तरह से बना दो यह देखे और एन्ड पर जाकर आखरी स्टिच में बी मैं एक इंक्रीज करूंगी, एक बढ़ाऊंगी, यहां पर, ठीक है, आप यहां तक बना कराएं, यहां पर फिसमें बता करा क? ये देखें ये मेरा आखरी स्टिच है इसमें मैं डबल क्रोशिया बनाया और फिर इसी स्टिच में एक और डबल क्रोशिया बना ले ठीक है आखरी स्टिच में भी मैंने दो डबल क्रोशी बनाया और फिर ये टू चेंज लेकि मैं टरन ले लिया और अब ये जो मेरी रो है यह जो मेरी लाइन है इसको मैं बिलकुछ इसी तरह से कम्प्लीट कर दोगी इसमें मुझे कोई इंक्रीज नहीं करना कोई पढ़ाना नहीं हर स्टिच के ओपर एक स्टिच बनाते हैं ओके यह मैं यहां तक कम्प्लीट कर आता है यह दिखिए मैं इस स्टिच के एंड में आ गई हूँ यहां पर मैंने दोचेंस लेके टर्न ले लिया है और यहां पर मैं एक और इंक्रीज कर लूँगी इस दफ़ा यह दिखिए एक स्टिच में दो है आपने अगर साइज छोटा है सेवन एट नमबर बना रही है सेवन सिक्स बना रही है तो बस आपने इससे ज्यादा आगे इंक्रीज नहीं करना और पाउं में पहन के इसको पूरा कर लेए ठीक है और यह मेरा चूंके बड़ा साइज है मैं इसका साइडों से भी थोड़ा सा और उपर को बनाऊंगी ग्रिप के लिए और इसको लंबा भी थोड़ा सा करूँगी यह मेरा नाइन टैन साइज है अगर आप हुक जो है वो फाइव नंबर की यूज कर रही है तो आपका यही साइज जो है वो टैन को भी आजएगा पूरा ठीक है और अगर आप हुक साइज से भी छोटा और बरी के फूल यूज करें थ्री प्लाई तो यह सेवन एट नंबर को आदे है यह मैं यहां तक कंप्लीट करके आती है और यहां मैं एंड पे फिर एक इंक्रीज करूँ ठीक है एक फिर बढ़ाऊ यह देखिए मैंने यह एंड वाला स्टिच बना लिया और यहीं पर मैं एक और डबल क्रुशिय बढ़ा लूँ यह इसमें आखरी स्टिच में मैंने दो स्टिच के उपर एक स्टिच इसी तरह से यह कंप्लीट कर दो है ठीक है यह हमारा एक दो तीन मैं काउंट करके आपको बताती हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो तस ग्यारा बारा सीरा चोदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उन्यस डीस यह बीसमा राउंड है और मुम्किन है आपका यहां पे जो है वो कंप्लीट भी हो जाए और अगर आपका यहां पे पहन के पांच कर लीजिए अगर लेंस कंप्लीट हो गई है तो यहां पर फिर आपने आखरी रो बला जो यहां पर मैंने डीक्रीज करना है अपने हील के लिए वो आप इस रो में कर आप वो डिक्रीज वाला फिर एंड वजी रो में मैं आपको बताते हूं किस तरह से हील का हील की शेट के नहीं है ठीक है यह मैं बिलकुल इसी तरह से बना लूँगी यहां तक आपी बना लूँगी यह देखिए मैंने यह कंप्लीट कर लिए मैं टर्न लूँगी और मैं अच्छी ग्रिप के लिए चुक्छे साइस मेरा बड़ा है नाइन टैन नमबर है यह तो मैं यह एक और इंक्रीज करने वाली है यह मैं फूर्थ फूर मेरा increase है चार मेरे इस side से increase हो गए है और चार मेरे इस side से increase हो जाएंगे यहां पर मैंने एक बढ़ा लिया है अब बाकी मैं double crochet के पर double crochet है बना लिए ठीक है अब का अगर complete हो गया है तो आपको पहुंच होता है तो increase करने की ज़रूरत नहीं आप पहन कर चेक करें यह मैं complete करके यहां पर मैं आपको जाइन करते हैं यह देखें लास स्टिच मेरा आगया है यहां पर मैंने एक बना लिया है और एक यह मैं बढ़ा रही हूँ अब इसमें एक स्टिच में मैंने दो बनाए है चेन टू लूँगी और टर्न ले लूँगी और अब मुझे कोई increase नहीं करना एज इट इसको यह अपनी रोग जो है वो complete कर लें ठीक है यह बिल्कुल इसी तरीके से मैंने नहीं रोग complete कर लें आप भी एसी करिंग कम्प्लीट करके यहां तक वापस आए यह देखें यह मेरी last row है मैंने थोड़ा थिक और hook जो है वो बारीक लेके बनाया है इसलिए मेरी इतनी ज्यादा जो है वो रोज बनी है अधर पाइस आपकी जो है 19 ही रोज काफी होगी तो मैंने hook size थिक बनाने के लिए यह 3.4 mm लिया यह two change ली और मैंने turn ले लिया अब आपको क्या करना है mid में से three stitches हमने जो है वो अपनी हील के लिए अपनी एड़ी के लिए shape देने के लिए join together करने है ठीक है तो यह देखिए अब मैं turn ले रही हूं और मुझे दो मुझे जो है यह mid वले तीन stitches में join together करना है यहां तक मैं बना कर यह मैंने दर्मयान वाले तीन stitches पर यह स्टीच मारकर जो है लगा लिया है आदे इदर कर लिए यह देखिए इस तरह से डबल क्रूशिया डबल क्रूशिया यहां तक बनाता रती यहां पर लोगी यहां पर लोगी यहां पर लोगी यह देखिए अब मैंने क्या करना है अब मैं इस्टीच मारकर को निकाल रधी यहां पर मैंने डबल क्रूशिया बना के उसका लोग जो है एक दफ़़आ उसको बना के यह क्रूशिय में रखोंगी फिर एक दफ़ा बनाके क्रोशिय में रखूंगी दो हो गए फिर एक दफ़ा बनाके क्रोशिय में रखूंगी ये मेरे तीन हो गए ठीक है और चौथा ये मेरा पहला वाला स्टिक है अब मैं इनको जॉइंट वेदर इस तरह से बनाते है ठीक है तो ये हमारी जो है वो तील की शेप आजाएगी अब बाकी मुझे एजिट बिल्कुल इसी तरह से डबल क्रोशिये योपर डबल क्रोशिया इस तरह से मुझे ये अपनी रो जो है वो कम्प्लेट करें जहां भी आपने आपका जहां पर लंबाई कम्प्लीट आपी हो जाए तो उससे एक ये रो पहले आपने फिर ये फील को शेप देनी ये देखें हमारी जो है वो इस तरह से ये रौन से शेप आजाएगी ठीक है मैं यहां तक कम्प्लीट करती हूँ आप भी कम्प्लीट करें यहील की अब मुझे क्या करना है इनको इस तरह से जोइं करने के बाद इसके पहला स्टिच है ये फिर्स्ट वला स्टिच है इसमें ये मुझे सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद मैंने यू टरन ले लेना है और यहां पर ये इसके साइडों पे वर्क करना है यहां इसको सेफ इंशिंग देने के लिए और ये अपनी आखरी डिजाइन कंप्लीट करने के लिए अब मैं यहां स्टिच में सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी इस तरह से इस तरह से लिए इस तरह से लिए इस इस दो दफा बनेगा और फिर नेक्स्ट में आज़ए हैं और फिक में नेक्स्ट में आ जाती है इस तरह हमारा जो है और अगर आपने जादा फिटिंग करनी है तो आप एक इस भी डबल प्रोश्य बना सकती है अब ये देखें मैं इस रोव में आ गई हूँ ठीक है बलकि ये मुझे स्टिच नहीं लेना मैं यहां पर आगी हूँ पहले हमारा डिजाइन यहां से स्टार्ट होता है अब हमारा यहां से स्टार्ट होना था तो मैंने अब एक दो ती ये दो चेंज थी ये चार ये छे ये आठ ये दस और अब हमारी बारा चेंज बनाई हैं मैंने कितनी बनाई हैं मैं भूल गई एक दो तीन चार पांच छेस साथ आत नौ दस ग्यारा और नौ ठीक है बारा चेस बनाने के बाद यह जो हमारे यह देखें यहां पे तीन डबल क्रोशी थी तो हम मैंने इतर से पहला छोड़ा और यह दर्म्यान वाले में सिंगल क्रोशिया बनाया और नेक्स्ट वालप फिट मैंने छोड़ दिया और बारा चेस बना लिए एक दो तीन चार पांच छेस साथ आपने बैलेंस में बनानी है यह तो कुछ चोड़ी कोई बड़ी हो जाए ठीक है अब यह देखें यहां पे मैंने आपे स्कोष दुछ शींगल क्रोशिया बनायाओ इद गहां वे लाष हमाराइव यहांब इछाब ली खांभी गनाया अबने अवे फिरसी वही हाव यहांग सिंगल क्रोश जावना कर्वासाथ उसी तरह से सिंगल क्रोशिया बनाना है आपको, इस तरह से दूसरी साइड पे बनाया है, मैं यहां तब कम्प्लीट कर गया थी, यह देखें, पाउं में कैसा जबर्दस्त फिटा आया है यह, तो मैंने अपने पाउं में पहन कर देखा है, और यह मैं यहां एंड पे आ गई कर देखेंगे हैं, और यहां पे मैं क्या करूंगी, स्लिप स्टिच करके, यह जो मेरा यान है, इसको थोड़ा लंबा कट करूंगी और यह, यह है यहां से मैं इसको स्टिच कर द symज ठीक है नीडल में डालके इसको अच्छी तरह से स्टिक बतूँमें यान को मैं थोड़ा लंबा यहां से कट करूंगी और फिर मैं इसको नीडल में डाल की आपको स्टिक ये देखिए मैंने इसको कट किया है अब थोड़ा लंबा और इसको मैं अब नीडल में डाल की तो यहां सीचो है यहां हम इसकी दूसरी साइट पर जाएंगे उसा करेंगे इसको इसको इस्तिक इतर से इसको पूरा कंप्लेट कर दूगी यहां से भी हमारी बहुत अच्छी इसकी फिटिंग आई है अमीद है आप बनाएंगे आपको जरूर पसंद आएगा और यहां से भी हमारी बहुत अच्छी इसकी बनी है मेरी वीडियो अगर अच्छी डगी हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर स्रोर करें और बेल आइकन प्रेस करें ताके मेरी हर नई आने वली वीडियो का नोटिफिशन आपको मिलता रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो या कि में यह इसके प्टरण में तो कोमेंट करथे कर सकते हैं जहां से कमच नहां आ रही हो questo किसे में और आपको क्या सब्सक्राइब अधोर 2 को